हलो एवरीवन मैसल्फ मनपृत एंड वेलकम अधो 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 नर्सिंग स्कूप यूट्यूप चानल थे सो आज अपा स्टार्ट का रहे हैं क्विक वीजन फॉर बी एफज एचेस एंड जी एमचेस स्टाफ नर्स एंड ट्यूटर एक्जाम इसको पहला जी एमचेस प्रिविएस एर पेपर स्टार्ट कीता सिगा बट जी एमचेस पेपर थोड़ा लेट होगा एंड बी एफज एचेस दा पेपर पहला होना एक्सपक्टेड हां इस करके आपको क्विक वीजन स्टार्ट कर लाने हैं तो डैट जो सारे सब्जेक्ट्स हैगे आओं कवर हो जन एदिन आलनाल विच विच जो मेंनों टाइम में लोगा में इंपोर्टेंट एमसी क्यूज भी अप्लोड कर दिया खरोंगी बट फिलहाल आपा जो थियूरी हैगी हां ओधे ते फोकस करांगे कोई भी इंपोर्टेंट पॉइंटर रवे ना पेपर दे विच जानतों पहला एंड मैं फिर तो रिक्वेस्ट कर दिया हैं जो प्रिविएस वीडियो सारी हैं तुसी देखके जाओ ठीक है जो एमस नॉरसेट देली गोल्डन पॉइंटर्स बनिया हुएं बढिया हुएं देन साइकेट्रिक नर्सिंग दे टॉपिक वाइस एमसी क्यूज अपलोड हुए हुए है इस चानल दे उत्ते एद देन तो आनू ओ भी गाई नहीं है वीडियोस भी मिलन गिया देन मैज सर्च दे भी कुछ टॉपिक वाइस बने हुए हैं एमसी क्यूज वीडियोस उसी एंटलेक्स-based MCQs नीज फोकस करनिया एंड एही फुल्फिल हुनिया चाहे दिया देन आफ्टर साइकलोजिकल नीज ओन गिया ठीक है जी सो मासलो है रारकी नीज थियूरी बहुत वार यूज हुन दिया जो प्रियोरिटी वाइस कोईशन पुछे जान दिया ओके सो एदिन आली अपा नेक् कुछ इंजक्शिंघ्सट्री नीज दिया जेट्रै को थो एंड चाहे जंत्र सीज प्रियूरी जेडिकले को इंञेज वाजा दिया को से चाहे थे मिल्वां को एदेन आ डिमाइस्ट्रा नीज वार्टर नौन देटेल्ट्राइज हों दैनल को आईज हों सब्सक्शिंद सा एक निमॉनिक यूज हुन्दा है रेस सो कई वरी रेस दी एक्सपेंशन देते कोश्चन आ जान्दा सो एदे विच आर दा मतलब किया आर मीन्स रिमूव और रेस्क्यू दा पेशेंट ठीक है एदा मतलब है एक्टिवेट दी अलाम सी दा मतलब है गा या कॉन्फाइन दा फ खाया है जो विथ इस नेक्स आपट पॉइंटर देख दिया है फिफ दे पेशेंट गांट वाइड अगर पेशेंट नहीं का रहा है त्धन फॉस्त नर्सिंग अक्शन कि हुना जाहीदा फॉस्त नर्सिंग अश्टी पॉपपेट दी ब्लैडर वाइड तु पॉपपेट केड़ी पोजीशन देनिया, साइड लाइं पोजीशन देनिया, सो देर तो प्रवेंट दी रिस्क ओफ एस्पिरेशन, इन केस अफ अंकांशियस पेशिंट वाइद दी ओरल केर, नेक्स्ट इस, एस पर दी रिकमेंडेशन दी रिस्क ओफ दी नीडल स्टिक इंजरी, ठीक है, सो नीडल स्टिक इंजरी होंदे चांसे होंदे हैं, ज्यादा पर रिकैपिंग कर दे हैं नीडल्स दी, इस करके हों, CDC ने कहाया कि, स्टैंडर प्रकॉशन दे विचांदा कि उसी रिकैपिंग अफ नीडल्स नहीं करनी, ठीक हैं? So, next is, when caring for any patient, nurse should follow the standard precautions while handling the blood and body fluids, ठीक है? So, next is, before taking the adult temperature orally, the nurse should ensure that the patient has not smoked or consumed hot or cold substances in previous 15 minutes. So, previously, 15-20 minutes देविच पेशिट ने कुछ खादा नहीं होना चाहिए था, because of false reading दे सक्दा है, So, इस करके तुसी patient दो पहला पुछना है, क्योंने smoke था नहीं किता हुए है, जहां कुछ hot and cold substance था नहीं consume किती होई, अगर कीती है, तुसी rectally temperature क्यों नहीं चेक करना, because measuring the temperature rectally may stimulate the vagal response, ठीक है, So, this can lead to the vasodilation and eventually this can lead to the decreased cardiac output, ठीक है, So, इस करके cardiac disorderly patient देविच जो rectal temperature measure करना recommended नहीं होना है, So, एक कता होगे कि cardiac disorder देविच तुसी rectally temperature नहीं check कर दे, होवर कंडिशन आगे है, like anal lesions होगे, then bleeding, hemorrhoids and recently undergone the rectal surgery, Because यह सारियां conditions देविच कहनदा है, risk of bleeding हो सकता है, So, इस करके यह ना सारियां conditions देविच जो rectally temperature measure करना recommended नहीं होना है, ठीक है, so next pointer देख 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 देयां, so next pointer is positive hormone sign, so positive hormone sign की indicate कर दा है, So, this indicate the thrombophyllbitals, so signs दे होते जिनने भी important clinical signs होना दे इते separate video में बनाई हो है clinical signs करके, तुस्रीव वीडियो जरूर देखने हो देख नहीं हो देख जिनने भी important signs होन तक पुछे जा चुके है, जहां पुछे जा सकते हो सारे कवर्ड है गया तो इस वीडियो नो देखों तो बाद तुसे क्लीनिकल साइन्स वाली वीडियो जरूर देखिए हो जर जे तक नहीं देखिए तो एदिन आली नेक्स्ट पॉइंटर देख देया इफ दा पेशेंट कांट काफ तो माइ देखि यूइंट्मेंट और आईड्रॉप दोनों इंस्सेल करने या तर्स ली तुसी आईड्रॉप इंस्सेल करूंगे थेन आफ्टर दट आ आईएट्मेंटक्रेंटेर्ड साइटरिय। click on the next is in case of total parental nutrition Least, TPN, the solution should be stored in a refrigerator and this should be removed 30 to 60 minute before the use. because the delivery of chilled solution can cause the pain hypothermia Vene spasm and Vene ही कह जी, so इन्हों रखेटर जपा रख देयां and remove कर देयां 30-60 minute before administering to the patient. So next is in case of chest tube drainage. So chest tube drainage system दे विच अगर line is broken or interrupted then first nursing priority action की होना चाहिदा then first action is to clamp the tube immediately. So next is a nurse should not use her thumb to take a patient pulse rate because a thumb has a pulse and this can be confused with the patient pulse. So I think एदा सबनों पता ही होगा basic vital signs दा pointer आहें. So next है गया cold and hot application दे विच ओ पॉइंटर. So cold packs जो हों देया, cold packs are applied for first 20-48 hours after the injury. ठीक है, so first 48 hours तक उसी cold pack यूज करना है था, then after that heat should be applied to the site. And during the cold application, जो तुसी cold application यूज कर देया है, patient daily. Then pack is applied for 20 minutes. ठीक है, 20 minutes तक उसी apply करना. Then उन्हों रिमूव करना for 10 to 15 minutes. क्यों उन्हों तुसी remove करना for 10 to 15 minutes? So there to prevent the reflex dilation means के rebound phenomenon. So basically हुंदा की जो cold application हों देयों वेजो कंस्ट्रिक्शन कर दिया, ठीक है? So अगर तुसी उन्हों 20 minutes तो जादा टाइम ली अप्लाई करूंगे, तक ही हुना जो आपोस एक्शन होगा, means के वेजो डाइलेशन होनी start हो जोगी. So इस करके रिक्मेंड़ है गाया के 20 minutes तक उसी max use करना है, उस तो बात उसी उन्हों रिमूव करना फो 10 तो 15 minutes, ठीक है? So एकता हुए रिबाउंड फिनोमेन नों प्रवेंट करने ली एंड सेकेंड इस तू प्रवेंड इस तू प्रॉस्बाइट इंजुरी, क्लियर जी? Okay, so with this moving towards the next pointer, so a pointer पहला किसे एक्जाम ची पुच्छे जा चुका के which vitamin is needed for collagen production, so vitamin C is needed for collagen production, so with this moving towards the next pointer, so potassium, so potassium is never administered via IV push, via IM or subcutaneous root, so IV potassium is always diluted and then administered using the infusion device, ठीक है जी IV push देनाल कदे भी नहीं देने आपा potassium, so normal potassium level किनना हुंदा है? GMCH दा है question एक वरी पहला पुच्छा जा चुका है, normal potassium level है 3.5 to 5 millio equivalent per litre, so normal sodium level is 135 to 145 millio equivalent per litre, so next is hyponatremia, hyponatremia की है, decrease sodium level, so 135 to 145 तक हुंदा normal, so 135 तो below है गाया, means क्यों hyponatremia है, then उस case दे विच अगर पेशेंट नो lithium दे रहे हैं, तुसी lithium की हुंदी है, lithium is a drug which is used in case of manic disorder, ठीक है, पेशेंट अगर मेनिया हुए या जा बाइपोलर दा पेशेंट है, then आपा lithium यूज कर दे हैं, ठीक है, mood stabilizer agent है, so अगर पेशेंट नो lithium जा रहे हैं, and उदा sodium level कट हैगाया, decrease the body damage, then lithium toxicity हुण दे चांसेज जादा हुज दे हैं, ठीक है, so next is normal calcium level, so normal calcium level के नहुंदा है, 9 to 10.5 mg per dl, ठीक है, and normal magnesium level के नहुंदा, 1.8 to 2.6 milliokevalent per litre, and calcium gluconate is the antidote for the magnesium overdose, so next है गया, decrease in serum phosphorus level is accompanied by increase in serum calcium level, so अगर phosphorus level decrease हुणदा है, then calcium level increase हुगा, अगर phosphorus level increase हुणदा है, then calcium level ने decrease हुणा, means के नहां अंदर reciprocal relationship हा, okay, so next pointers है गया, यह है गया, acid-base imbalance हुँ, so ABG analysis दे previously में एक वीडियो बनाई सीगी, थोड़े दिन पहला ही, अगर कुसी यो वीडियो नहीं देखी, then must watch that video, because यह दे थे, एक दो questions अने, शौर शौर टाम, so if the client has a condition which causes the obstruction of airway or respiratory depression, then monitor the patient for signs of the respiratory acidosis, ठीक है, so अगर respiratory obstruction like कोई भी problem like COPD है, asthma है, M5C मा है, then patient नो तुसे monitor करना हुदा for respiratory acidosis, clear, and next is diabetes mellitus, so diabetes mellitus can result in the metabolic acidosis, known as the diabetic ketoacidosis, so diabetic ketoacidosis देश, metabolic acidosis है, so next is monitor the client experiencing severe diarrhea for manifestation of metabolic acidosis, so severe diarrhea देश, metabolic acidosis होन दे चांसे है, and in case of excessive vomiting, in case of severe vomiting, and in case of GI suctioning, the patient is at risk of metabolic alkalosis, clear, जी, याद रखने है, सारे pointers तुसे, so next is a major concern with acetaminophen, so acetaminophen drug दी जो main complication होन दी है, that is the hepatotoxicity, so agar patient दो liver impairment है गिया, then a drug जो acetaminophen है गिया, then that drug is contraindicated, clear, and antidote के दा हम दा acetaminophen दा, antidote is acetyl cisterine, clear, so next pointer देख देया, next pointer is, so next is activated partial thromboplastin time, so this lab value is used to monitor the effectiveness of the heparantherapy, and it is also used for screening of the coagulation disorder, activated partial thromboplastin time, and the normal lab value for activated partial thromboplastin time is 30 to 40 seconds, and if the patient is on heparantherapy, then 1.5 to 2.5 times the value increase हो साक दिया, and ओ normal consider किती जान दिया, ठीका जी, so next है गया, blood transfusion reaction, so एदे ते बहुत वारी questions बन देया, so blood transfusion reaction दे पहला, the signs देख लो की हुन देया, chills, fever, low backache, flushing and itching, ठीके, and जो first priority nursing action बन दाया, in case of blood transfusion reaction, that is, stop the transfusion immediately, so stop करना तुसी transfusion immediately, and then IV line नो तुसी maintain करना, with normal से line, vital signs monitor करने या, then after that notify करना physician नो, and blood bank नो, and उस्तों बाद तुसी re-check करने है, client the blood type and return the blood back to the blood bank, ठीके, for further testing, and after that collect the blood and urine sample to evaluate the hemolysis, and complete the necessary documentation, so in case of blood transfusion, first action होना जाईदा, तु stop the transfusion immediately, clear जी, okay, so next pointer are from eardrop installation, so if your patient is plus 3, means कि 3 year तो जादा age है गी होदी, then you have to hold the pinna of the ear upward and backward, why? so that to straighten the external ear canal, and if your patient is smaller than 3 years, ठीके कि child 3 years तो छोटा या बच्चा, then you have to pull the pinna down and backward, ठीके, downward and backward, so that to straighten the external ear canal, okay, so with this moving to the last pointers of today's video, and it's about the basic principles of the surgical asapsis, so surgical asapsis च्च बच्च बच्च प्रिंसिपल्स केडे हुन देया, कई वरी यदे ते भी question आन्दाया, so एक पर यापा देखलेनेया, every object used in a strile field must be strile, and if the strile object touches the unstrile object, then it is no longer strile, and if the strile object is out of view, और below the waist level, then it is considered unstrile, clear जी, a strile object can become unstrile, through the exposure to the airborne microorganisms, and next is the edges of strile field are always considered unstrile, and skin can't be sterilized, so एह है कि basic principles of surgical asapsis दे, so चलो इत्थ ही अप इस वीडियो नो end कर देया है, and I hope कि तुसी side-by-side अपने handwritten notes बना दे जान्दे होंगे, so जित्थे वी तानो need लग दिया, वीडियो नो pause कर सक देया, जाँ, slow कर सक देया तुसी, and अपने जो important pointers है गया, last minute reason दे लिए अपनी notebook दे note कर दे जाओ, and अगर तो आनों वीडियो वदिया लग दिया है, then share it within your circle, and subscribe कराओ channel नो, ठीके अपनी feedback comment section दे वेच, ज़ूर provide करेया करो, so चलो, काल में लोगी next video दे वेच, so stay connected with nursing school, and thank you so much for watching, अपनी है,